इस मैराथन का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हमारे गुरु ज्ञान, जो हमको आपको एग्जाम में किस तरीके से जाना है, किस तरीके से पेपर लिखना है, क्या पहले क्या बाद में करना है, पेपर में कहां पर क्या आने वाला है, ये सारी चीजें मैं आपको बताता हूं। और ये गुरु ज्ञान ही आपको हेल्प करेगा, जो बोलते हैं ना अबव 70, अबव 80, अबव 90 स्कोर करने में, ये गुरु ज्ञान से आपको हेल्प करेंगे। जिस बच्चे ने सिर्फ गुरु ज्ञान को प्रॉपरली फॉलो कर लिया ना, प्रॉपरली फॉलो कर लिया, 10, 15, 20 मार्क्स का फर्क तो ऐसे ही पड़ जाएगा, 10-15 मार्क्स का फर्क ऐसे ही पड़ जाएगा विदाउट इवन डूइंग एनीथिंग, अगर गुरु ज्ञान कोई फॉलो कर लेता है। अभी मैं एक दो दिन पहले एक बच्ची की पास टर्म की आई हुई कॉपी चेक कर रहा था, देख रहा था, बच्चे का था, वो लड़का था, AdvanceAccounts का पेपर देख रहा था मैं, और जैसे ही मैंने पेपर उसका खोला, मैंने इसको बोला तूने गुरु ज्ञान फॉलो नहीं किया है। वो बच्चा इजीली 60 प्लस स्कोर करता, 60 प्लस स्कोर करता, उसका आया 58। क्यों? मैंने मना किया था कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का क्वेश्चन फर्स्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करना है, कभी भी नहीं करना है। बच्चे ने पहले अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का क्वेश्चन अटेम्प्ट किया। मैं जानता हूं कि बच्चा जब लिखने बैठता है, जिसमें उसको मन से लिखना है, उसका मन से क्या क्या निकलता है ये हम और आप सब जानते हैं। कभी भी ऐसे क्वेश्चंस हम लोग पहले अटेम्प्ट नहीं करते। ये सीखने के लिए आपको गुरु ज्ञान को फॉलो करना पड़ेगा। अब प्रॉब्लम क्या है बताता सबको, करते आधे हैं, इसीलिए पास भी आधे ही होते हैं। मैं जो आज के दिन और कल के दिन बोलूंगा, if you follow this in your exams, this will make a difference. जिस दिन आप एग्जाम दोगे उसके बाद आप मेरे को मैसेज करना, sir yes it made a difference कि हम पेपर बहुत प्रॉपरली अटेम्प्ट कर पाए। सो जो बोलूं एज it is follow करने का है। तो हम लोग अपना मैराथन का शुरुआत पहले गुरु ज्ञान से करेंगे। मेरा पहला गुरु ज्ञान रहेगा Accounts का पेपर पैटर्न क्या होगा एंड Accounts के पेपर में इस टर्म में कौन से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो हमको एग्जाम में देखने मिलेंगे। डन। सबसे पहले बात करता हूं मैं पेपर पैटर्न की। सबसे पहले मैं बात करता हूं पेपर पैटर्न की। अगर मैं बात करूं पेपर पैटर्न की, तो हर 100 मार्क का पेपर जो है आपका, जैसे कॉस्ट है वगैरह, Accounts है, वो इसी पैटर्न से आता है। क्वेश्चन नंबर 1 रहेगा आपका कंपलसरी।
20 मार्क का क्वेश्चन कंपलसरी रहेगा। और Accounts के कंपलसरी क्वेश्चन में आपको सिर्फ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स ही दिखेगा और कुछ नहीं दिखेगा। मतलब क्वेश्चन नंबर 1 आएगा, 20 मार्क का क्वेश्चन कंपलसरी, मतलब उसको छोड़ेंगे तो 20 मार्क गया, और वो क्वेश्चन में क्या दिया जाएगा? Accounting standards. उसके बाद आपके पेपर में 5 और क्वेश्चंस होंगे, तो 1 गया और 5 हो गए, तो टोटल कितने हो गए? 6 क्वेश्चन। उन 5 क्वेश्चन में आपको कोई भी 4 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। कोई भी 4 मतलब फ्लैट एक चॉइस है आपके पास। 2 3 4 5 6, तुम 2 3 4 5 कर ले, 3 4 5 6 कर ले, 2 2 3 5 6 कर ले, 2 4 5 6 कर ले, कुछ भी कर ले, सब चलेगा, एक चॉइस तुम्हारे पास रहेगा। तो टोटल अगर अभी मैं बात करूं तो 6 क्वेश्चन आएंगे, जिसमें क्वेश्चन 1 कंपलसरी है और 5 में आपको कितने करने हैं? 4 करने हैं। Very good. इसमें भी जो लास्ट क्वेश्चन होता है ना, क्वेश्चन नंबर 6, मैजिकल क्वेश्चन होता है, वो आपके पेपर को मेक और ब्रेक करता है। उस क्वेश्चन 6 में टोटल 5 क्वेश्चन दिए जाते हैं 5 मार्क के। आपको उन 5 में कोई भी 4 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना पड़ता है। तो अगर तुम अपना पेपर देखेगा तो तेरा पेपर 125 मार्क्स का क्वेश्चन का रहता है। 20 इंटू 6 क्वेश्चन तो डायरेक्टली हो गए, 20 इंटू 6 120, और क्वेश्चन नंबर 6 में 5 मार्क का एक क्वेश्चन और रहता है, तो टोटल कितने मार्क्स हो गए? 125 मार्क्स। और इस 125 में हम लोगों को 100 मार्क्स अटेम्प्ट करना है। कुछ गलतियां जो बच्चे करते हैं, बहुत बार बच्चे सारे सारे क्वेश्चन लिख के आ जाते हैं, सर मेरे को पता ही नहीं था चॉइस है। ये गलती मत करना। सर ये हम लोगों को पेपर में कहीं बताता है क्या? पेपर का फर्स्ट पेज, क्वेश्चन पेपर का फर्स्ट पेज is instruction. उस इंस्ट्रक्शन में ऊपर में क्लियरली लिखा हुआ रहता है आपको किस तरीके से क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। मैं हमेशा यही बोलूंगा, हमने आपको बता दिया तो भी आप हमेशा पढ़ेंगे, तो भी आप हमेशा पढ़ेंगे कि भैया क्वेश्चन पेपर में इंस्ट्रक्शन क्या दिया हुआ है। नीचे है ना, ठीक है ठीक है, मैं बोल दूंगा, और कोई जाएगा तो चला जाएगा, ठीक ठीक है, डन।
कोई को लग रहा है एकदम आराम है।
किसी को बहुत हैफजर्ड लग रहा है, बहुत वो फंसा हुआ है, तो फर्स्ट फ्लोर पे हमारा यही चीज रिले हो रहा है, SSCI के सेंटर पे यही चीज रिले हो रहा है, कोई जाना चाहता है तो चला जाना, डन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आपको सबसे पहले हमेशा क्वेश्चन पेपर का इंस्ट्रक्शन पढ़ना ही चाहिए, नो मैटर आपको पता हो या नहीं पता हो। दूसरा गलती बच्चा करता है, क्वेश्चन नंबर 6 को देखता नहीं है, क्योंकि वो पेपर का लास्ट क्वेश्चन होता है। सर 1 2 3 4 करते करते ही टाइम खत्म हो गया था, 6 तक पहुंचने का टाइम ही नहीं मिला। तो आपको पेपर वगैरह कैसे पढ़ना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए, ये सब मैं आगे के गुरु ज्ञान में आपको बताऊंगा। बट सारे बच्चे को पेपर पैटर्न क्लियर है क्या?
Question 1 is compulsory, कहां से आएगा? Accounting standard. फिर 5 में 4 करना है, 20-20 मार्क का 4 करना है। क्वेश्चन नंबर 6 में एक ऑप्शन रहेगा। डन है बात। आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वाला जो पार्ट है ना, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, क्वेश्चन 1 20 मार्क का अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पूरा रहेगा। क्वेश्चन नंबर 6 में एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का क्वेश्चन रहेगा, एक या दो, दो कम आते हैं, ज्यादा चांसेस एक आने का है। तो 20 इधर आ गया और उधर कितना आ गया? 5। सर उधर वाला 5 तो छोड़ सकते हैं ना, एक चॉइस है, अगर इजी आ गया तो क्यों छोड़ेंगे? छोड़ने नहीं छोड़ने का बात तो डिपेंड करता है क्वेश्चन पूछा क्या, तुम्हारे परव्यू के अंदर था कि बाहर था, अलग अलग बच्चे का अलग अलग लेवल होगा। तो छोड़ने नहीं छोड़ने का बात नहीं करके मैं ऐसे बोलूंगा 25 मार्क का क्वेश्चन एग्जाम में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से आएगा। और मजे का बात है, इंस्टीट्यूट अपना जब पेपर बनाता है ना, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को सेट करने का ग्रुप 1 में उसका एक तरीका है, पता नहीं क्यों बट वो ऐसा कर रहा है। मैंने 5, 6, 7 टर्म के पेपर एनालाइज किए थे और उस एनालिसिस से मेरे को कुछ ऐसा दिखाई दिया जो मैंने सारा यहां जॉट डाउन किया है। ये 5-4 टर्म के पेपर देखो, आपको मैंने यहां एनालाइज करके दिए हैं। अगर कोई बच्चा इन 4 टर्म के पेपर्स को अच्छे से देखे, दिसंबर 2021 में बताइए कौन कौन से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आए थे? 11, 3, 13, 1 आया था। मैं इनको ऑड नंबर्स बोल सकता हूं, ऑड नंबर्स। मई 22 में देखो 12, 2, 10, 16, और इधर एक AS3 यानी कैश फ्लो से क्वेश्चन आया था 6D में आया। फिर नवंबर वापस आया तो देखो क्या आया, 2, 3, 11, 13। मेजॉरिटी कहां से आया? ऑड नंबर से। 4 में 3 क्वेश्चन ऑड से आया, मतलब ऑड से ही देगा। और फिर वापस मई 23 में देखिए 10, 12, 16, मेजॉरिटी कहां से आया? इवन से। तो इस बार मैं बोला ना सब कुछ भगवान के हाथ में है, ये मनाओ कि इंस्टीट्यूट जो आज तक कर रहा था वही करे। अगर इंस्टीट्यूट ने वही किया तो तुम्हारे टर्म के most important accounting standards will be, मैं लिख रहा हूं यहां ऊपर लिख लेना, important AS for November 23, accounting standard 1, 3, 11, 13। Apart from others. हम लोग रिवाइज सारा करेंगे, ऐसा नहीं है मैं आज इंपॉर्टेंट ही रिवाइज करा के छोड़ दूंगा, रिवाइज हम लोग सारा करेंगे, क्वेश्चन हम लोग सबका बनाएंगे, but the focus at the last minute should be AS 1, 3, 11 and 13। That is कौन सा नंबर्स बोल? Odd numbers.
एक बच्चा शर्त लगाया था लास्ट टर्म में मेरे से, वो हार गया टर्म, वो बच्चा हार गया, 500 रुपया दिया नहीं, वो हार गया। वो बोला कि सर मई, मतलब वो मई 23 का बच्चा था, नवंबर 22 का एग्जाम हुआ था। मैं बोला इस बार 3 तो एस और इवन से आएगा। बोला सर नहीं आया तो? मैं बोला 4 में 3 आएगा। बोला शर्त लगाते हैं सर। मैं बोला लगा ले, हार गया। फिर मई में वो एग्जाम दिया, मैं बोला इस बार ऑड आएगा करके जाना, इवन जो भी आएगा इवन आएगा करके जाना। बोल रहा है सर वो, फिर उसका दोस्त शर्त लगाया भैया शायद इस बार नहीं आएगा। मैं बोला इस बार भी आएगा, उस बार भी आ गया। तो तुम लोग भी कोई शर्त लगाओ तो I am ready. और मेरे को लगता है, मेरा मन विश्वास बोलता है, मन का विश्वास, कि ये 4 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से 3 क्वेश्चन हमको एग्जाम में दिखाई देने चाहिए, for sure 3 question. But this is the last term of old syllabus. हो सकता है, देखो मैं क्या बोल रहा हूं, सुनो तो मेरी बात, I am a prudent person, ठीक है, Accounts पढ़ाता हूं, प्रूडेंस बहुत यूज करता हूं, सुनना ध्यान से। अगर इंस्टीट्यूट को ऐसा लगा बच्चों को पास करना है, do one thing, last वाला क्वेश्चन पेपर ही छाप दो, तो हो सकता है 10, 12, 16 आ जाए। मतलब मैं क्या बोल रहा हूं समझो, अभी हम लोग ऐसे जंक्चर पे खड़े हैं ना जहां इंस्टीट्यूट का सोच क्या चल रहा है वो प्रेडिक्ट करना, अगर नॉर्मल चलता ना तो मैं बोलता आराम से कर ले, कोई टेंशन नहीं। मेरे को बच्चा एग्जाम से पहले वाले दिन भी बोल रहा है भैया टाइम नहीं है क्या करना है, मैं बोलता हूं ये कर ले हो जाएगा। बट अभी जो लास्ट टर्म आ गया है ना, यहां पे इंस्टीट्यूट हो सकता है ऐसा सोचे कि पेपर इजी रखते हैं, जो लास्ट टर्म दिए थे वही वाला रिपीट कर दो, बच्चा लोग को पेपर पता है कर लेगा, तो वो होने से 10, 12, 16 आ जाएगा। ऐसा होने का चांस कम है। रिवीजन हम लोग सारा करेंगे। और अगर थोड़ा सा कोई बच्चा प्रूडेंट रह के सोचे, मैंने आपको जो समरी नोट्स दिए हैं ना वो टोटल 21 पेजेस के अंदर 6 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कवर करता है। अब अगर 21 पेज हम लोग एग्जाम के लास्ट दिन नहीं रिवाइज करके जा रहे हैं तो हम लोग क्या ही रिवीजन कर रहे हैं। जो अपनी बुक 200 पेज की थी अब वो 21 पेज की हो गई है, तो हमारे लिए रिवीजन काफी इजी। ये समरी मैंने आपको घर पे बनाने बोली थी जैसे जैसे मैंने एएस पढ़ाया था, बट मैं आप लोगों को जानता हूं, इसीलिए मैंने डिसाइड किया let us give this summary so that last में कोई वंचित ना रहे, सबके पास इक्वल अपॉर्चुनिटी रहे, कोई ऐसा ना बोले भैया मेरे पास समरी नहीं था। तो ये 21 पेज हम लोगों को पढ़ना है और ये 21 पेज पढ़ने के बाद 25 मार्क्स हमारे एग्जाम में हम लोग अच्छे से लिख पाएंगे। डन है बात? कंसीडरिंग जो मैं आगे गुरु ज्ञान दूं वो हम लोग प्रॉपरली फॉलो करते चले जाएं। तो इतना सा फर्स्ट गुरु ज्ञान के बाद।